नमस्कार दोस्तों यह है इलीडी बल्व तो इसको दो-तीन दिन पहले खरीद कर लाए थे और यह खराब हो गया है यह नॉन गारंटी में इसकी गारंटी नहीं है तो इसको ठीक करके दिखाएंगे कि इलीडी बल्व को किस तरह से ठीक किया जाता है तो सबसे पहले क्या करना है इसको चेक करके दिखाते हैं उसके लिए चाहिए बिजली का बोड देखें दोस्तों यह बिजली का बोड है तो सबसे पहले इसको बिजली में लगा करके चेक करके दिखाते हैं इलूरी बलबहर बिल्कुल नहीं जला आए, तो सबसे पहले इसको खोल लेते हैं, देखे इसके रक्कन को आठा दिया हैं, तो क्या करना है सबसे पहले एक इस तरह का खाली डिबब लेना है और उसमें इस तरह से इसको रख देना है तो सबसे पहले चेक करना है कि इसका ड्राइबर खराब है या इसकी जो यमपी पी सीवी जो इलेडी लगी हुई है वो खराब है तो देखिए बल में हलकेल की रूशनी आ रही है वह देखिए करेंट इसमें है वो आ रहा है करेंट आ रहा है और यह नहीं जला है तो अब क्या करना है दोस्तों इसमें दोस्तों जितने यह इलेडी लगी हुई है जो यमपी पी सीवी बोर्ड में जो इलेडी लगी है वनमें से कोई एक इलेडी है वो खराब हुई है इसलिए यह बल्म नहीं जला है तो उसके लिए यह क्या करना है एक एक लीडी को चेक करना है देखिए एक एक लीडी को इस तरह से डारेक्ट करकर करके देखना है देखिए यह वाली लीडी है वो खराब हो गई है इसलिए यह बल्ब नहीं जलना है तो अब क्या करना है सबसे पहले तो इसको बिजली से अठाना है इस तरह से उसके बाद में इसको डिस्चार्ज कर देना है देखिए ये बाई चांस अगर चार्ज बना रहे तो करेंट भी लग सकता है देखिए इसको डिस्चार्ज कर दिया है उसके बाद में इस LED को हटा देना है इस तरीके से उसके बाद में क्या करना है इसी वायर को देखें इसी वायर को थोड़ा सा और इसमें से वायर निकाल लेना है इस तरीके का उसके बाद में थोड़ा सा इसमें पेश्ट लगा देना है उसके बाद में क्या करना है इसके जो बायर है इसका पिलस और माइनस दोनों सिरी को टरस कर देना से, इस तरीके से दोनों पिलस माइनस के सिरी को टरस करदेना उसके बाद में इस वायर को इस तरह से हटा देना आ है zijn आप चलिए फिर से Orleans को चेक करते हैं देखे एलीडी वल्ब है वो बिलकुल बढ़िया जलने लगा आई तो दोस्तों इस तरह से आप एलीडी वल्ब को घर पर ठीक कर सकते हैं दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो के लाइक जरूर कर देना चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना धन्ने वाद दोस्तों